ताइवान के ग्रेट क्रियेटिव आर्टिस्ट ने अपनी एक खुबसूरत क्रियेटिविटी के जरिये लोगों का दिल जीतने के लिए एक ऐसे आर्ट का उधारन पेश किया है जिसे देखकर दशक अपने आपको उसकी प्रशंसा करने से रोक नहीं पा रहे हैं दरसल ताइवान में हुआसान नाम के एक क्रियेटिव पार्क में एक आर्किटेक्स के समों ने उल्टा पुल्टा घर बनाकर वहां के परियाटकों को अश्यरे में डाल दिया बतादे कि वहां के घर को देखकर ऐसा लगता है मानो जमी उपर हो और आसमान नीचे आपको बतादे कि उस घर को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि घर के बाहर से लेकर अंदर तक की हर चीज को देखकर ऐसा महसूस होगा जैसे कि आप छट से उल्टे लटक रहे हो बतादे कि घर की छट की जैसी डिजाइन घर के फ्लोर को दी गई है वहीं घर के उपरी हिस्सों पर घर के अंदर मौजूद सभी वस्तूओं को इस तरह सजाया गया है जैसे वो उल्टा लटक रहा हो या फिर यू कहें कि घर की छट जमी पर बनाई गई हो उस पार्त का ब्रह्मन कर चुके लोगों का कहना है कि इस घर की खुबसूर्ती का कोई मोन नहीं है वहाँ जाने के बाद ऐसा लगता है कि जैसे किसी दूसरी ही दुनिया में आ गए हो चलिए इतने अजीबो गरीब घर के बारे में तो आपने जान लिया लेकिन बता दे कि इस घर को बनाने की लागत को सुनकर आप और ही दंग रह जाएंगे इस उल्टे पुल्टे घर को तयार करने में तक्रीबन 4.1-2 करोड रुपे खर्च हो चुके है इस बेमिसाल घर को 300 वर्ग मीटर में बनाया गया है नेक्स्ट मैंड न्यूज के लिए त्रिप्तिक रिपोर्ट